आज का प्रेरिणा पात है सब्थ व्यशन, साथ व्यशन स्याथ साथ लतें, साथ गुरी आतें जो व्यक्ति का विनाश करने वाली है, व्यक्ति को कंकाल बनाने वाली है, व्यक्ति और उसके परिवार को जो है कगार पे खड़ा करने वाली है, सब्थ व्यशन में पहले चोरी यानि अगर व्यक्ति धीरे धीरे चोरी करते करते बढ़ा डाकू बन जा तो उसकी लट पड़ जाती है तो जोर व्यक्ति जो है कभी इनकभी पकड़ा जाता है जेल जाता है और उसकी बदनामी होती वो किसी का प्रिय नहीं होता है और दूसरा जारी जारी का अर्ष्ट होता है परिस्तरी गमन जो व्यक्ति स्वधार संतोष करता है हमारे समाज ने शादी की विवस्ता ने एक पुरुष को मानने किया है लेकिन परिस्तरी पर पुरुष गमन करता है तो ये बहुत बड़ा दुराचार है और ये बहुत बड़ा साथ विष्णों में आता है वो वक्ति बदनाव हो जाता है और वो वक्ति का विनाश हो जाता है तीसरा मध्यपान, मध्यपान एक ऐसी लत है कि जो वक्ति कर लेता है वो कर लेने के बाद में उसको भान नहीं रहता है वो नाली में पढ़ जाता है उसकी उपर से वीकल चले जाते है और घर में आता लड़ा ही करता है जगडा करता है उसको ध्यानने के सामने मेरी बेटी है कि माँ है कि मेरी पत्नी है कौन है और वो बुरा सलूप करने लग जाता है चौता शिकार शिकार का मतलब जो है निरा पराज प्राणियों को मारना हमको किसी प्राणियों को मारने का कोई अधिकार नहीं है क्योंकि उस प्राणियों को जनम हमने नहीं दिया है उस प्राणी को जनम देने वाली प्रकरती है, कुद्रत है, हमको किसी को मारना का कोई अधिकार ने वह इंसा है, ये डाला जाना चाहिए और इसके बाद के अंदर जुवा, जुवा का आप मा भारत, जुवे के कारण बना, तो इसलिए जीवन के अंदर कभी भी जुवे को न करने ची है, बढ़ना जीवन का विनाश है.